Good evening students, welcome to my YouTube channel mathematics with avi garg. Students कैसे हैं आप सभी? अच्छे हैं? अच्छे ही रहिए स्टूडेंट्स, खुश रहिए। आज हम करेंगे integral का क्वेश्चन, ठीक है। इंटीग्रेट करना है आपको sec square two tan inverse x upon में दिया है वन प्लस एक्स स्क्वायर। यहाँ पर एंगल क्या है? टू tan इनवर्स एक्स। जैसे आप लिखते हो ना सेक एक्स, तो आपका एंगल क्या होता है? यहाँ एक्स होता है ना, तो उसी प्रकार यहाँ क्या दिया है आपको एंगल एक्स की जगह टू tan इनवर्स एक्स। इसी के कारण क्वेश्चन सच में देखने में टिपिकल लग सकता है आपको, पता नहीं कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। बट स्टूडेंट्स क्वेश्चन बहुत ईजी है, मत घबराइए एंगल से, ठीक है। एंगल में हमें क्या दिया है? Two tan inverse x. Students ये सब तो चीज़ें आप जानते होगे ना, ये जो साइन कॉस हम पढ़ते हैं, sine x cos x tan x and so on, ठीक है, ये सब क्या होते हैं? ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन। ये सब क्या होते हैं? ये सब होते हैं ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन, ठीक है। और जो हम ये पढ़ते हैं sine inverse x, cos inverse x या फिर tan इनवर्स एक्स, ठीक है, एंड सो ऑन। जैसे यहाँ पे क्या होता है इसके बाद कोट सेक और कोसेक, एंड यहाँ पर भी आएगा उसी तरह से cot inverse x, sec inverse x, cosec inverse x, ठीक है। इन्हें क्या कहते हैं? Inverse trigonometry function, inverse trigonometry function, ठीक है। ये सब चीज़ें आप लोग जानते हैं। तो यहाँ हमें इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन ही दिया है tan इनवर्स एक्स, ठीक है। देखो अब इसका करना है आपको integration. तो इसका integration कैसे करेंगे, बहुत इजी है, पूरा वीडियो पूरा लेक्चर अच्छे से लीजिए, क्लियरली समझ आएगी हर एक चीज़। टू tan इनवर्स को मान लो टी, ठीक है, ऐसा करो टू tan इनवर्स को मान लो टी, फिर देखो क्वेश्चन होता है कि नहीं होता। तो मान लीजिए two tan inverse x is equal to t, तब आप, आप इसको डिफ्रेंशिएट करो। तो इसका डिफ्रेंशिएशन कैसे करेंगे, पता होना चाहिए आपको tan इनवर्स एक्स का डिफ्रेंशिएशन। तो मैंने आपको बताया था क्या होता था, मैंने आपको बताया था tan इनवर्स एक्स का डिफ्रेंशिएशन होता है one upon one plus x square, one upon one plus x square, ठीक है। तो यहाँ यूज़ कर लें, टू तो कांस्टेंट है, तो लिखा हुआ है। tan इनवर्स एक्स की जगह आप क्या लिख दोगे डिफ्रेंशिएट करने के बाद, one upon one plus x square, और tan इनवर्स का तो ये हो गया, एक्स का क्या हो जाएगा d x is equal to t का क्या हो जाएगा डी टी, ठीक है। सो यहाँ से d x upon one plus x square की वैल्यू क्या आ गई, टू का डिवाइड कर दिया डी टी बाय टू, ठीक है। अब आप सब्सटीट्यूशन कर दीजिए अपने क्वेश्चन में, d x upon one plus x square है ना, तो देखना d x upon one plus x square, अरे आप इसको इस तरह से लिख लो, sec square two tan inverse x, ठीक है, ये चीज़ एज इट इज, और d x upon one plus x square. इससे कोई फ़र्क पड़ा क्या ऐसे लिखने से? बिल्कुल नहीं पड़ा। तो d x upon one plus x square की जगह आप क्या पुट कर देंगे, डी टी बाई टू, ठीक है। और ये टू टेन इनवर्स एक्स लिखा है ना, इसकी जगह क्या पुट कर दोगे, टी। तो पुट कर दो, क्या पुट करोगे, sec square two tan inverse x की जगह पुट करोगे टी, और डी एक्स बटा वन प्लस एक्स स्क्वायर की जगह डी टी बाई टू, ठीक है। तो वन बाई टू कॉन्स्टेंट है, ये आ जाएगा integration से बाहर। integration करना है आपको सेक स्क्वायर टी, ठीक है, सेक स्क्वायर टी का आपको integration करना है, डी टी दिया है इसका मतलब टी के रेस्पेक्ट में। अब ये चीज़ तो आप जानते हो, मैं आपको फॉर्मूला बता चुकी हूँ। सेक स्क्वायर एक्स का क्या होता था डिफ्रेंशिएशन, सेक स्क्वायर एक्स का क्या होता था, सेक स्क्वायर एक्स का होता था टेन एक्स, ठीक है, मैंने आपको बताया था पहले। तो सेक स्क्वायर एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या, वो सॉरी integration क्या होता है, टेन एक्स। तो यहाँ क्या है, सेक स्क्वायर टी, तो क्या हो जाएगा इसका टेन टी, तो इज इक्वल टू क्या आ जाएगा one by two tan t, ठीक है, plus constant of integration c. अब हमने क्या करना है, सिंपल टी की वैल्यू पुट करनी है। आपने क्या मानी थी, two tan inverse x, तो पुट कर दो one by two tan two tan inverse x और plus constant of integration c, ये हो गया हमारा आंसर। समझ आया स्टूडेंट्स? बहुत इजी क्वेश्चन है ना, कुछ भी नहीं करना, सिर्फ टी मान के क्वेश्चन में पुटअप करो वैल्यूज और सॉल्व कर लो। कितना इजी क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा देखने में टिपिकल लग रहा था। स्टूडेंट्स यहाँ एग्जाम में लिख के आइएगा, here C is constant of integration, ठीक है, एग्जाम में लिख के आइएगा। तो चीज़ें समझ आ रही हैं स्टूडेंट्स? यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम्स हो, क्वेरीज हो, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिए। मैं बार बार एक ही चीज़ कहती हूँ, कमेंट बॉक्स का यूज़ करो। कमेंट बॉक्स में जो भी आपकी प्रॉब्लम है, क्वेरी है, पूछो। चीज़ें समझ आनी चाहिए, कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, ठीक है। सो थैंक यू स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में कुछ और integral के क्वेश्चंस के साथ। ये तो आपको समझ आ ही गया होगा, ठीक है। आपका क्वेश्चन क्या दिया हुआ था, ये आंसर क्या आ गया, ये इजीली सॉल्व हो गया। Thank you students.